बागलपूर जिला में एक बार फिर मीनी गन फैक्टरी का उद्भेदन हुआ जहां वेद हतियार बनाने का सामान भारी मात्रा में बरामत किया गया मामला बागलपूर के बिसुवीद जाले थनाचत के परबत्ती महले का है। पर बाका पुलिस ने बिसुवीद जाले थना और ततारपूर थना के सयोग से सयोगत रूप से महम्मद सलाउद्दिन के आवास पर एहले सुवा च्छापे मारी के दुरान चोरी की हुई दो मोटर सैकिल में एक बुलेट और एक अपाची गारी च्छा पिश्टर और भारी म ग्रफतार कर लिया गया वहीं स्चापे मारी अभियान के दुरान सीटी एसपी मिश्टर राज सीटी डीएसपी जैकुमार चौधरी के साथ साथ बाका जिला के कटोरिया धनापरभारी मनोज कुमार सिंग एसाई परसांथ कुमार पंजवारा थना के साई मनीश कुमार इसे फर्दर इसमें डेवलेप्मेंट होता है इसका बाब आरे में हथियार अभी अवैद हथियार बढ़ामद हुए है इसमें एक दू आदमी को भी हजासत में लिया गया कन्फर्म थ्वादिर के बाद हम लोग बाड़ों करने हैं बिहार में काफी दिनों से चली आ रही सियासत की सरगर्मी का आज पठाचेप हुआ विधान सभाम नितीस कुमार ने विश्वास मत हासिल कर लिया आनितीस कुमार के समर्थन में 139 बोट पड़े है वहीं बिस्वास मत पर बोटिंग से विपच ने वाक आउट कर लिया वहीं भागलपूर में भाजपा जद्यू हम पार्टी लोग जनसकती पार्टी ने खुसी काई जहार के और एक दूसरे को अबीर गुलाल लगा कर मिठा या बाटी खुसी में पठाके भी छोड़े सभी ने खा कि अब बिहार बिक्सित बिहार बनने चा रहा है इस खुसी के मौके पर सभी एंडिये पार्टी की दरजनो कारकरता मौजूद थे बिहार बिधान सवा में उन्हा एक बार बहुमत सामित किया गया जिस परकार से लोग महोल बनाये थे खेला होगे उस खेला का जवाव आज उनको मिल गया है और यहां जो विजय उस सब है उसको एंडिये का डवंदन मिलकर मना रहे हैं और बिहार में विकास की गंगा बहेगी और डवल इंजन की सरकार बिहार में हो गई और एक निश्चित रूप से दो नए बिहार की परिकलपना हम लोग करते हैं आपको मालूम है आज कई दिनों से चर्चा कर रहे थे विपक्षी लोग कि खेला होगा आपने खेला देख लिया कि इनके साथ खेला हुआ हमारे एंडिये के सम्मानित विधायक और सवी साथी एक जूट थे और उसका सक्ति का परिचाए आज विधान सभा में दिया इसलिए मैं आज भागलपूर जिला जनता दरनाइटेट एंडिये की और से मान्य ऌखवंत्री जी को धन्यवाद ग्यापन करता हूँ जो जनमत के अनुसार आज बहुमत जो मिला है और फिर से डबल एंजन की सरकार जो बनी है इस सरकार द्वारा अब जो जनहीत में जो काम विकास के जो रूका हुआ था अब डबल एंजन की सरकार पूरा विकास करेगी और फिर से हम मोदी जी को तीसरी बार चार सो पार करके बहुमत देंगे बिहार के लोगे जीत की है विधान सवा में जो खेला करना चाह रहे थे उनहीं के यहां खेला हो गया और अपनी यहां पे बिहार में जो विकास की आतरा है वो फिर से शुरू हुई और नरिन मोदी जी के आदेश और निर्देश पे बिहार के भी उत्थान और आगे विकास होगी यह सरकार डबल इंजिन की सरकार आगे बढ़ाएगी लेकिन आज बहुमत सावित करके यह सपस्ट हो गया कि बिहार में मान्या नितीश कुमार जी के नहतुरित में यह बिहार चल रहा है और आगे भी चलेगा इसी को लेकर हम लोग भागलपूर में एंडिये कार करता इसाक्चक थनाचितर के भीकनफूर में एक विभायता की मौत के बाद लड़की के परजनों ने जम कर बवाल काटा घटना को लेकर बताया जा रहा है कि तबलपूर की रहने वाले नसरीन की साधी दो साल पहरे भीकनफूर निवासी मौहमद फैजर अंसारी से हुई थी साधी के बाद से ही सस्राल बाले नसरीन को दहेज के लिए प्रतारित करते रहते थे और मार पीट करते थे नसरीन की परज़नों ने आरोप लगाया है कि दहेज नहीं देने पर पती और साल वालों ने मिलकर नसरीन की हत्या कर दी वहीं घटना के सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची इसाक्षक पुलीस ने मृतिका के पती और सास को गिरपतार कर मामले की जाच में जुट गई मंगर क्यों अंते हैं उसकी ननन है सांस मैं सांस गौतनी बहग नी को एक सालो हूए किया एक देड़ सालो के ओरहा गनी क्या दिग्कत क्या रहता है सिएगैजाब्स पूरा दिक्कत कोई चीज ने तदक ने कपड़ा नसहीज इस पैसा बच्चा जब जब लेता है तो कही बार बच्चा तुरत रही रोता है रोने में देर हो जाता है ऐसे में बच्चा च्छति ग्रस्थ हो जाता है और उसके बच्चने की सम्मावना कम हो जाती है और यदि बच्चा तो भविस्वे उसमें बिकलांगता की समस्य आती है जिसे सीपी कहते हैं जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और जिंदगी भर बच्चा बिकलांगता से जू उसका CP की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के स्ने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में यह मशीन उकलब्द है कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया तो आप स्ने नवजासिसु बालस पूरे सूबे में कुछ दिन पहले फाइलेरिया की दवा खाने से सैकड़ों बच्चे बिमार हो गए जिसका इलाज मायगंड अस्पताल तरस्पताल के लावे कई अस्पतालों में हुआ उसके बाद बच्चे ठीक होकर अपने घर चले गए आज फिर भागलपूर की तिलक सभी बच्चों को चक्कर और उल्टी होने लगा वहीं मामने की जानकारी मिलते ही बच्चों के परिजनी स्कूल पहुँचे और जम कर हंगामा किया बच्चों को अस्थानिया स्वास्ते केंद्र और मायगंड अस्पताल में भरती कराया गया बच्चों की तब्यत बिगड आगे पूरे जोड से पन्हाई आया है एक ससाट किया धुबाई टो जिटेखिया है तो क्या हो गया तारी पेड़ी पूरी दिलिले हम्टर नहीं हो तक पूर को न zijn नम हम और स्कोल खांगा जाए प्रॉट जो जाए रात दो शुकिल है सब्सक्राइब करती है पिर भी लोग सचेतर नहीं हो रहे ना ही अतयात के नियमों का पालन करते हैं ना ही वहान को धीमी गती से चलाते हैं आज फिर वहान की चपेट में आने से 28 वर्सिय युवक की मौत हो गई मामला भागलपूर की कहलगाओं की सनोखर थानाचितर का है जहां जुगार गारी और टोटो में जोड़दा टकर हो गई जिससे 28 वर्सिय युवक मौर्सिद भान बुरी तरह घायल हो गया इलाज के दुरान उसकी मौत हो गई मौर्सिद धनवकर का रहने वाला है अपने पीछे तीन बेटी, दो बेटे और पतनी को छोड़ गया है राजत की जुग्गी जोपली समीती के दजनो कारकरताओं ने आज जिलाधिकारी डॉक्टर नवर्सो चौदरी से मिलकर अपनी बाते रखी और भूमीहिनों को अभी तक नहीं बसाया जाने की बात कही साथी आक्रोसित सभी प्रदर्सनकारी भूमीन लोगों ने बताया कि हम बिरान्वी लोगों को बसाने का आदिस जारी हो गया है फिर भी हम लोगों को अभी तक जमीन नहीं दिया गया अगर हम लोगों को जमीन मुहिया नहीं किराई गई तो हम लोग भूखरताल करें और यहीं पर अपनी जान दे देंगे साथ ही सबोंने कहा कि अंचल सबसे बड़ा चोर जगा है जिसके चलते हम लोग का अभी तक जमीन नहीं मिल पाया है हम नएज़ लाधिकारी से काफी उम्मीद करते हैं हमारी बाते सुनी जाएगी और हमें जमीन दी जाएगी जिससे हम सभी अपने अपने परिवार के साथ वहां रह सके हम लोग का परचा नहीं मिला गिया है हम लोग का परचा दिया जाए बना करके जिसको परचा मिला है वो उसको परचा पर बसाया जाए और जिसका नाम आये हुए हैं सुची में उसको जाच करके परचा दिया जाए उनको भी हम लोग आप तो भूख अरताल करेंगे हम लोग को नहीं दिया जा रहा है बहुत दिन से परियास कर रहें डियम साथ के पास इसलिए आ रहे हैं मेरा नम रूची देवी हम लोग घरताल करने के लिए आये में हैं गरीब सब को बसा दीजिए बेरानवे आदमी को आदेश हुआ था एक भी नहीं बसा है आज से देशाल पहले जो है इनके पूरी जो डियम साहिब थे लोग सिकायत के पदादिकारी के हिसाब से हम लोग को आदेश हुआ था बेरानवे भूमी हिनों को जमीन देने का पर्चा हम लोग को मिल गया है डियम साहब का आदेश हुआ कि सभी भूमीनों को जमीन का पर्चा मिल जाए पर्चा मिल गया जमीन हम लोग अभी तक देखे नहीं है पता चला कि खिरी बान में जमीन है जमीन हम लोग को मिलेगा और पर्चा में सब दो महिना का समय दिया ग आया गया है उसका पर्चा बना के उलोग को बित्रन कर दिया जाए और जो बाकी जो परवत्ती बगएर का जो जांच हुआ है अभी जांच नहीं वाव लोग का नाम आगिया है लिश्ट में एडियम साब कहां से मेरे पास खरीब देर सो दूसरो आजमी का लिश्ट आया कि अच्छा महा कारिक्रम कायोजन किया रहा है जिसको लेकर भागलपूर में भी कई जगों परिया कारिकरम मायवजित किया जा रहा ऐसी बाबत है, आज जीवन जाकती उससाइटी भागलपूर की तरब से चल रहा है, स्लग सुल अच्छा महा के अंतरगत है, आज सेंडीस कंपाउंड गेट पर मौक ड्रील कर स्लग रुखटना में हुए वैक्ति की कैसे मदद करें, ऐसे इस्तिति मे पुलीस से ना डरे जैसे कई बातों को बताया गया, अकसर लोग पुलीस से डरते हैं अगर किसी वैक्तिक अक्सिडेंट हुआ और हम उसे उठाते हैं तो पुलीस परिसान करेगी, मगरा वैसी कोई बात नहीं है, कोट के आदिश पर अब मदद करने वालों कोई नाम भी द भी आ जाएगा, बताय नाम दसजा रुपे की रासी दी जाएगी और उन्हें सम्मानित भी किया जाएगा अपनी जान को सुरक्षी तो लेकर जाएं, तो हलमेट लगाया है, कोई बात किसी का एक्सिडेंट हो जाता है, तो किसी को, सभी लोग बहुत आज के डेट में फोटो खीचने लगते हैं, फोटो वीडियो बनाने लगते हैं, उसको जल्दी से जल्दी हस्पिटल पहुंच कि आप सरक सुरक्षा में आगे बढ़कर रिशाल हैं, यदी कोई रास्ते में गिरा हुआ आदमी मिलता है, लगता है कि एक्सिडेंट हुआ है, तो देखकर उसको आगे नहीं बढ़ें, अपना घड़ी नहीं देखें, अपना समय नहीं देखें, सामने वाले का कूर समय द बनता है कि आप इसे अस्पताल ले जाएं, जहां तक डर की बात है, वो डर अब धूर की बात हो गई है, सुप्रीम कोट टे एक नियम निकाला है, जिसके ताथ कोई भी मदद करने वाला यदी अस्पताल ले जाता है, यदी रास्ते में उसकी मौद भी हो जाती है, तो समस्या आपको नहीं होने वाली है, बलकि सरकार आजकल ऐसे नागरी को गुड से मिरिटर निवाट देती है, जिला अधिकारी महोदवा देते हैं, जिला पदिदकारी देते हैं, और डिटी ओ देते हैं, जिला परिवन पदिदकारी आपको और 10,000 रुपिय तक नाम देती ह इसलिए आप सवों से प्रार्त्रा है जब भी सड़क द्रुकट्टा में घायल बेक्ति को देखिए ठारिये और उसको अस्पताल पहुचाईए यही निवेदन है पादन के गुन को सीखे इस विज्ञानिक सत्र में कई किरसी वभा के विज्ञानिक भी मौजूद थे समस्या क्या है साथ में वो यहां पर बूलाय है अलग-अलग कंपनियों के प्रतिनिधी को ताकि वह जो समस्या खिसान का है चाहे वह बीमारी से हो संबंधित या किसी भी तरह का या मार्केटिंग से संबंधित हो वह कहां तक उनका निराकर LIVE निकाल पाते है इस सिपर से मिना रहा है वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट के तहट जरदालु आम को भागलपु जिले के लिए चुना गया है और उसका किस तरह से अभी जेर्टेश मिल चुका है ब्रांडिंग उसकी हो चुकी है अब उसके मार्केटिंग और उसके उत्पादन की गुनवत्ता क की खेती कर रहे हैं जब हम लोग आम लेने जाते हैं सिजन में देखने जाते हैं तो पाते हैं कि नहीं का रख रखाओ बेहतर है किसी का कम है किसी ने किसी एक चीज में कमी कर दी है किसी ने दूसरे चीज में कमी कर दी है हम लोग का यह प्रियास हो रहा है कि समय की तुरूप हुए हैं उससे च्छन के जो आया है उन सब को समाहित करकर के एक ऐसा विकल्प हम लोग दें किसानों को कि आप यदि इस पैकेज प्रेक्टिसेश करेंगे तो यह बेहतर होगा साथ ही उनकी जो कुछ मांगें हैं जैसे पैक हाउस की मांग है या अन मांगें हैं छोटी- खेती के तरफ भी हम लोग बह रहा है जिला तो उस जैवी खेती के तरफ बहने के लिए हम लोगो क्या-क्या मेजर सपनाने चाहिए वो सब चीजों का गुर उन लोग से भी कुछ सुझाव लेंगे उन लोग को कुछ हम लोग अपनी राय दे रहे हैं और उसके बाद निकल खेती के बाद नोने कहा कि मैं पूरी तनमेता लगन और निष्टा से सचीवपद का कार करूंगा बैठक में राज परतनी थी अनुज कुमार ने पतना में भारतीय रेट को सापड़ाश्ची समीती की परदीश रध्याच छे, डॉक्तर बिने बहादूर सिंहा से duties सर सची भारतेय रेट को सापड़ाश्ची जिला साका भागलपूर सभापती असोग जिवराज ने भेट क और परदेश कारेरा दोड़ा 175 पीस कंबल, 75 पीस कीट और 50 पीस तिर्पाल प्राप्त हुआ कोसाध्यस से साखा भारते रेट क्रोस्टाइश्टी की समीती की जिला साखा के लिए बैंक खाता खोल ने कांडरोध किया गया सभी जिला प्रबंद समीती भारते रेट क्रोस्टाइश्टी जिला साखा भागलपूर के सस्तिय अमपतादीकारी असो कुमार जिवराजिका डॉक्टर अजय कुमार सिंग, कुंज बिहरी जुन जुन वाला, घंस्याम दास कुठार वाला, रवी कुमार, परवीन कुमार जहा, पंकच कुमार तीवारी, कुमार अनुज सिंग, बैद दिवनिर कुमार गुपता उपस्तित थे तो आज उसी संदर में मैठक वी और उसमें प्रवीन कुमार जहा जो कारशकारी समीती के सदस्य है उनके नामों पर विचार हुआ और रस्ताव आया जुन-जुन वाला मौदय चैजरा साब के द्वारा और उसको सबस्तित से सभी लोगों ने जो पस्तित थे आज उसमें से सभी लोगों ने उनको स्विकार किया और प्रवीन कुमार जहा जी ने भी इस पद के लिए अपनी समती और साथवे का कि मैं सुरी कन्मियता और इमांदारी से मैं इस पद का निर्वाहन करूंगा और अन्य कार्जाओं को जैसे कार्जकारणी के लोग अनुज कबार सिंगी पटना गए थे जुम्राज का यह हमारे जो सभापती नोदय है वो भी कहे थे और रभी जी कहे थे वहां से कंबल आया और प्रस्पेट पीट आया कुछ किरपाल आया है उसके संख्या डिटेर ल और उसके बारे में भी लोगों को सदस्यों को जानकारी दिया गया कंबल वित्रन हो गया और किट जो आया है स्वास्त सप्वदी कीट है इसको आप देख सकते हैं यह है इसका वित्रन अभी 50 पीश आया हुआ है और कुछ त्रिपाल आया है कितना पीश है त्रिपाल करेंगे और पिछले कार्जों की संपुस्टी भी इसे सबके साथ आज राम हुआ और जल्द ही हम लोग आस्वसत दिया गया है जहां भी इंक्रोच्मेंट है अवैद कबजा है उसको जल्द ही प्रसासन के द्वारा हम लोगों को खुलवा के सुपूर्द किया जाएगा औ और चार्ज सचीपद के बैनोयन के साथ ही चार्ज का रास्ता लेने का खुल गया है और जल्द ही अब लोग अपनी प्रक्रिया करके रेड क्रॉस सॉसाइटी भागलपूर्द साखा को आगे बढ़ाएगा कि समस्थ पदाधिकारी गन को मैं बहुत बहुत धनिवाद और आभार व्यक्त करता हूं कि सचीपद के लिए मुझे मन्वेनन किया गया है पुर्वें रेड़ क्रॉस सॉसाइटी भागलपूर्द के द्वारा तोहजार बारे से गती भी धी थी ती वहाँ बिल्कुल नगन्य हो चुकी थी और सही धन से कारी नहीं किया जा रहा था और एक तरह से पकोपाइट किया गया था और हमलों की प्राथमिक्ता यही रहेगी कि इंडियन ग्रेड़ क्रॉस सॉसाइटी के भावन को जो प्रशाशत के द्वारा हम लोगों के मेंबर्स के द्वारा शील करवाया गया है उसे अब खुलवा करके हम लोग वहां ऑफिस अपना सुचारू ढंक से हम लोग चालू करें और इस बीच जो पटना से कंबल और किट उसके बाद किरपाल जो आया हुआ है मानव सेबा के लिए तो सबसे पहले तो हम लोग एक कंबल माटा और अब किट बाटने की तैयारी हो रही है और बाड के समय में हम लोग तिरपाल वगए रही बाटनेंगे